T twenty world cup 2021 के ग्रुप टू के मैच में न्यूजीलैंड के हाथों हारकर भारत के लिए सेमीफाइनल की राह मुश्किल हो गई है। रविवार को खेले गए मैच में न्यूजीलैंड ने भारत को आठ विकेट से हरा दिया। टीम इंडिया के बल्लेबाजों ने शर्मनाक प्रदर्शन किया। भारतीय टीम ने न्यूजीलैंड के सामने जीत के लिए 111 रन का लक्ष्य रखा था। न्यूजीलैंड की टीम ने दो विकेट खोकर लक्ष्य को हासिल कर लिया। टी ट्वेंटी विश्व कप में भारत की यह लगातार दूसरी हार है। आईसीसी टूर्नामेंट में 2003 के बाद से भारतीय टीम न्यूजीलैंड के खिलाफ जीत नहीं सकी है। ईश सोढ़ी को मैन ऑफ द मैच का खिताब दिया गया। इससे पहले न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर गेंदबाजी का फैसला लिया। टीम इंडिया के लिए ईशान किशन और केएल राहुल ने पारी की शुरुआत की। तीसरे ही ओवर में ईशान किशन सिर्फ चार रन बनाकर पवेलियन लौट गए। रोहित शर्मा को पहले ही गेंद पर जीवनदान मिला जब एडम मिल्ने ने उनका आसान कैच छोड़ दिया। केएल राहुल 18 रन की पारी खेलकर साउदी का शिकार बने। रोहित शर्मा भी जीवनदान का फायदा नहीं उठा सके और सिर्फ 14 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। विराट कोहली ने 9 रन बनाए। रोहित और कोहली का विकेट ईश सोढ़ी को मिला। ऋषभ पंत भी फ्लॉप रहे और महज 12 रन की पारी खेलकर पवेलियन लौट गए। हार्दिक पांड्या ने 24 गेंद में 23 रन की पारी खेली। shardul thakur खाता भी नहीं खोल सके। रविंद्र जडेजा ने 19 गेंद में सबसे ज्यादा 26 रन बनाए। भारतीय टीम ने 20 ओवर में 7 विकेट पर 110 रन बनाए। ट्रेंट बोल्ट ने 4 ओवर में 20 रन देकर 3 विकेट लिए। एस सोढ़ी ने 4 ओवर में 17 रन देकर 2 बल्लेबाजों को आउट किया। वहीं मिशेल सेंटनर ने भी किफायती गेंदबाजी करते हुए 4 ओवर में सिर्फ 15 रन दिए। भारतीय टीम के 4 बल्लेबाज दहाई का आंकड़ा पार नहीं कर सके। लक्ष्य का पीछा करने उतरी न्यूजीलैंड की टीम ने विस्फोटक शुरुआत की। मार्टिन गुप्टिल ने 17 गेंद में 20 रन की पारी खेली। गुप्टिल के आउट होने के बाद कप्तान केन विलियमसन और डी मिशेल ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की। दोनों बल्लेबाजों के बीच बहत्तर रन की साझेदारी हुई। मिशेल ने 35 गेंद में उनचास रन बनाए। अपनी पारी में मिशेल ने 4 चौके और 3 छक्के जड़े। कप्तान केन विलियमसन ने 31 गेंद में नाबाद 33 रन की पारी खेलकर न्यूजीलैंड को 14.3 ओवर में जीत दिला दी। डेवन कॉनवे 2 रन बनाकर नाबाद रहे। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में न्यूजीलैंड की यह पहली जीत है। इस जीत के साथ ही न्यूजीलैंड के सेमीफाइनल में पहुंचने की उम्मीद अभी कायम है। वहीं इस हार के साथ भारत का सेमीफाइनल में पहुंचना मुश्किल हो गया है। भारत के सामने अगले मैच में अफगानिस्तान, स्कॉटलैंड और नामीबिया की चुनौती है। यदि भारत आने वाले 3 मैचों में जीत हासिल करता है तो उसके 6 अंक हो जाएंगे, मगर नेट रन रेट के आधार पर अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड की टीमें भारत से काफ़ी आगे हैं। ऐसे में टीम इंडिया को सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए किसी चमत्कार की उम्मीद करनी होगी। खेल जगत और अन्य लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।